और गाइज कैसे हो आप लोग? अगर आपके पास आईफोन है और I O S sixteen dot one compatible device है तो सभी के ऊपर आप जो है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा ट्रिक्स मैं बताने वाला हूँ, हर एक फ़ोन के अंदर ऑलवेज ऑन को यूज़ कर सकते हैं, जिसके अंदर आपका बैटरी बैकअप और बचेगा हर एक आईफोन के ऊपर। जैसे ये आईफोन फोर्टीन प्रो मैक्स है, इसके अंदर तो हमारे को ऑलवेज ऑन डिस्प्ले देखने ही मिलता है। लेकिन मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा, अगर आपके पास आईफोन ट्वेल्व है, आईफोन टेन are है, आईफोन थर्टीन है, तो सभी के ऊपर जो है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले जो है यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा ट्रिक्स है, इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा, तो ज़रूर इस वीडियो को पूरा देखिए। तो आप लोगों को भी जो है इसको यूज़ करने में काफ़ी कूल लगेगा, क्योंकि जब हमें ऑलवेज ऑन को यूज़ करते हैं सिर्फ इसके अंदर हमारे को डेट क्लॉक यही हमारे को दिखाता है। इसके बाद जो है पूरा स्क्रीन जो है हमारे को ब्लैक देखने में लगता है। आप इसके अंदर चाहे तो हर एक चीज़ को ऑन भी रख सकते हैं, लेकिन आपके हिसाब से आप इसको कस्टमाइज़ करके यूज़ कर सकते हैं। लेकिन आईफोन फोर्टीन प्रो और प्रो मैक्स के अंदर तो आपको जो है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले तो देखने ही मिलता है। लेकिन मैं आईफोन थर्टीन प्रो और मेरे पास जो है आईफोन ट्वेल्व है, इसके ऊपर भी आपको दिखाऊंगा। जैसे देख सकते हैं ये आईफोन ट्वेल्व है, इसके अंदर भी मैं अगर ऑलवेज ऑन ट्रिक को यूज़ करता हूं तो इसके अंदर भी आपको स्क्रीन बिल्कुल उसी तरह का आपको देखने लगेगा। तो ये आईफोन ट्वेल्व है, तो आईफोन ट्वेल्व के अंदर देख सकते हैं मैंने जो है ऑलवेज ऑन ट्रिक्स को यूज़ किया, तो इसके अंदर भी आपको सिर्फ क्लॉक और डेट ही आपको दिखाएगा, बाकी जो है नोटिफिकेशन, बाकी बिल्कुल जो है ये ब्लैक स्क्रीन आपको दिखाएगा ऑलवेज ऑन की तरह, जैसे हमारे आईफोन फोर्टीन के अंदर देखने मिलता है तो इसी तरह का आपको देखने मिलता है। तो काफ़ी मतलब कूल फीचर लगता है। तो इसको एनेबल किस तरह से करें, तो सबसे पहले अगर आपके पास जो भी आईफोन है, इस फीचर को जो है इनेबल करने के लिए आपके फ़ोन के ऊपर जो है I O S sixteen dot one update होना चाहिए। अगर I O S sixteen dot one later आपके पास वर्जन है तो इसके ऊपर जो है आराम से काम करेगा, तो इसके लिए आपको कोई दिक्कत नहीं आएगा। सबसे पहले आपने आईफोन की सेटिंग्स सेटिंग्स के अंदर आपको ऑप्शन मिलता है फोकस। फोकस के अंदर जाएंगे तो काफ़ी सारे फोकस इधर आपको देखने मिलेगा। इसके अंदर जो है don't disturb, इसके बाद पर्सनल, इसके अंदर जो है रीडिंग और स्लीप, इसी के अंदर जो है फोकस को सिलेक्ट कर सकते हैं। ये ड्राइविंग और गेमिंग इसको छोड़ के जो है लगभग सभी के ऊपर आपको देखने मिल जाएगा। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जैसे मैं इसके अंदर पर्सनल को सिलेक्ट करता हूँ, इसके अंदर आपको मिलता है ऑप्शन। ऑप्शन के ऊपर क्लिक करने के बाद इधर आपको तीन ऑप्शन देखने मिलता है। पहला जो है शो ऑन लॉक स्क्रीन, दूसरा जो है ड्रीम लॉक स्क्रीन और नीचे जो है हाइट नोटिफिकेशन। तो इसके अंदर आपको क्या करना पड़ेगा, डायरेक्टली इसको जो है ऑन कर लीजिए। ऑन करने के बाद डायरेक्टली बाहर आ जाइए। बाहर आने के बाद स्क्रीन को जो इस तरह से स्वाइप डाउन कीजिए और इसके अंदर फोकस के अंदर जाइए। फोकस के अंदर जाने के बाद ये जो फोकस है इसके ऊपर आपको क्लिक करके इसको ऑन कर लेना है। इसके बाद जब स्क्रीन को इस तरह से लॉक करेंगे तो इसके अंदर देख सकते हैं सिर्फ अपना डेट और क्लॉक यही दिखाएगा और जो नोटिफिकेशन ये जो है ऑलवेज ऑन की तरह आपको दिखाएगा और काफ़ी कूल लगेगा। दोनों के अंदर देखेंगे जैसे आईफोन फोर्टीन प्रो मैक्स है और आईफोन थर्टीन प्रो मैक्स है, तो ये काफ़ी अच्छा ट्रिक्स है। और इसी के साथ इसके अंदर आपको बैटरी बैकअप भी और लॉन्ग टाइम तक देखने मिलेगा। तो काफ़ी कूल फीचर है, ज़रूर इसको यूज़ करना। और ये ट्रिक्स और टिप्स कैसा लगा ज़रूर कमेंट सेक्शन में जाके मुझे बताना।
और वीडियो को अगर अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर कीजिए और बेल की नोटिफिकेशन को ऑल पे रखिए। जब मेरा वीडियो आएगा सबसे पहले आप लोगों के पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। नेक्स्ट वीडियो के अंदर फिर मिलेंगे। Good bye.